नमस्कार, आप देख रहे हैं Sulagte Sawaal. मैं हूँ आपके साथ प्रीति रघुनंदन। किसानों के साथ संवाद में pm modi ने किसान आंदोलन के बहाने विपक्ष को भी आईना दिखाया। pm modi ने इशारों में कांग्रेस और लेफ्ट पर निशाना साधा और कहा कि कुछ लोग खबरों में छपने के लिए ही किसानों के नाम पर राजनीति कर रहे हैं, जबकि जहाँ पर उनकी सरकारें हैं या फिर वो लोग सांसद हैं, उन्हीं राज्यों में मंडी कानून तक नहीं है।
आज जिन राजनीतिक दलों के लोग अपने आप को इस राजनीतिक प्रवाह में जब देश की जनता ने उन्होंने नकार दिया है तो कुछ न कुछ ऐसे इवेंट कर रहे हैं, इवेंट मैनेजमेंट हो रहा है ताकि कोई सेल्फी ले ले, कोई फोटो छप जाए, कहीं टीवी पर दिखाई दे और उनकी राजनीति चलती जाए। अब देश ने उन लोगों को भी देख लिया है, ये देश के सामने एक्सपोज हो गए हैं। स्वार्थ की राजनीति का एक मुद्दा, भद्दा उदाहरण हम बहुत बारीकी से देख रहे हैं। जो दल पश्चिम बंगाल में किसानों के हित पर कुछ नहीं बोलते, वो यहाँ दिल्ली के नागरिकों को परेशान करने पर लगे हुए हैं, देश की अर्थनीति को बर्बाद करने पर लगे हुए हैं, और वो भी किसान के नाम पर। मंडिया मंडिया बोल रहे हैं, एपीएमसी की बात कर रहे हैं और बड़े-बड़े हेडलाइन लेने के लिए भाषण कर रहे हैं। लेकिन ये दल, वही दल, वही झंडे वाले, वही विचारधारा वाले जिन्होंने बंगाल को बर्बाद किया, केरल के अंदर उनकी सरकार है। इसके पहले जो 50 साल 60 साल तक देश पर राज करते थे उनकी सरकार थी। केरल में एपीएमसी नहीं है, मंडिया नहीं है। मैं जरा इनको पूछता हूँ, यहाँ फोटो निकालने के कार्यक्रम करते हैं, अरे केरल में आंदोलन करके वहाँ तो एपीएमसी चालू करवाओ। पंजाब के किसानों को गुमराह करने के लिए आपके पास समय है। केरल के अंदर यह व्यवस्था नहीं है। अगर ये व्यवस्था अच्छी है तो केरल में क्यों नहीं है? क्यों आप दोगली नीति लेकर के चल रहे हो? ये किस तरह की राजनीति कर रहे हैं जिसमें कोई तर्क नहीं, कोई तथ्य नहीं है, सिर्फ झूठे आरोप लगाओ, सिर्फ अफवाहें फैलाओ, हमारे किसानों को डरा दो, और भले भोले किसान कभी-कभी आपकी बातों में गुमराह हो जाते हैं।
भाइयों बहनों, ये लोग लोकतंत्र के किसी पैमाने को, किसी पैरामीटर को मानने को तैयार नहीं है। इन्हें सिर्फ अपना लाभ, अपना स्वार्थ नजर आ रहा है। और मैं जितनी बातें बता रहा हूं किसानों के लिए नहीं बोल रहा हूं। किसानों के नाम पर अपने झंडे लेकर के जो खेल खेल रहे हैं, अब उनको ये सच सुनना पड़ेगा। और हर बात को किसानों को गाली दी, किसानों को अपमानित किया, ऐसे कर करके बच नहीं सकते हो आप लोग। ये लोग अखबारों और मीडिया में जगह बनाकर राजनीतिक मैदान में खुद के जिंदा रहने की जड़ी बूटी खोज रहे हैं, लेकिन देश का किसान उनको पहचान गया है। अब देश का किसान उनको ये जड़ी बूटी कभी देने वाला नहीं है।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किसानों से बातचीत के दौरान बंगाल की ममता सरकार पर भी उन्होंने सीधा हमला किया। प्रधानमंत्री ने सीधा आरोप लगाया कि अपने स्वार्थ की राजनीति की वजह से ममता सरकार बंगाल के 70 लाख किसानों को केंद्र की pm kisan samman nidhi yojana के फायदे से दूर रख रही है और बंगाल के किसानों के साथ हो रहे इस अन्याय के खिलाफ कोई राजनीतिक दल अपना मुंह नहीं खोल रहे हैं, क्योंकि कोई भी राजनीतिक दल किसानों का फायदा नहीं बल्कि अपना राजनीतिक फायदा देख रहे हैं।
मुझे आज इस बात का अफसोस भी है कि पूरे हिंदुस्तान के किसानों को इस योजना का लाभ मिल रहा है। सभी विचारधारा की सरकारें इससे जुड़ी हैं, लेकिन एकमात्र, एकमात्र पश्चिम बंगाल सरकार वहां के 70 लाख से अधिक किसान, मेरे किसान भाई बहन बंगाल के, इस योजना के वो लाभ नहीं ले पा रहे हैं, उनको ये पैसे नहीं मिल पा रहे हैं, क्योंकि बंगाल की सरकार अपने राजनीतिक कारणों से उनके राज्य के किसानों को भारत सरकार से पैसा जाने वाला है, राज्य सरकार को एक कौड़ी का खर्चा नहीं है, फिर भी वो पैसे उनको नहीं मिल रहे हैं। कई किसानों ने भारत सरकार को सीधी चिट्ठी लिखी हुई है, उसको भी वो मान्यता नहीं देते हैं। यानी आप कल्पना कर सकते हैं कितने लाखों किसानों ने लाभ लेने के लिए, योजना के लिए अर्जी की, ऑनलाइन आवेदन कर चुके हैं, लेकिन वहां की राज्य सरकार उसको भी अटका करके बैठ गई है। भाइयों बहनों, मैं हैरान हूं और ये बात मैं आज देशवासियों के सामने बड़े दर्द के साथ, बड़े पीड़ा के साथ कहना चाहता हूं।
जो लोग 30-30 साल तक बंगाल में राज करते थे, एक ऐसी राजनीतिक विचारधारा को लेकर के बंगाल को कहां से कहां ला करके उन्होंने हालत करके रखी है, सारा देश जानता है। और ममता जी के 15 साल पुराने भाषण सुनोगे तो पता चलेगा कि इस राजनीतिक विचारधारा ने बंगाल को कितना बर्बाद कर दिया था। अब ये कैसे लोग हैं? बंगाल में उनकी पार्टी है, उनका संगठन है, 30 साल सरकार चलाई है, कितने लोग होंगे उनके पास? एक बार भी इन लोगों ने किसानों को ये 2000 रुपया मिलने वाला कार्यक्रम है, बंगाल के अंदर कोई आंदोलन नहीं चलाया। अगर आपके दिल में किसानों के लिए इतना प्यार था, बंगाल में आपकी धरती है, तो आपने बंगाल में किसानों को न्याय दिलाने के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के पैसे किसानों को मिले, इसके लिए क्यों आंदोलन नहीं किए? क्यों आपने कभी आवाज नहीं उठाई? और आप वहां से उठ करके पंजाब पहुंच गए, तब सवाल उठता है। और पश्चिम बंगाल की सरकार भी देखिए, अपने राज्य में इतना बड़ा किसानों को लाभ, 70 लाख किसानों को इतना धन मिले, हजारों करोड़ रुपया मिले, वो देने में उनको राजनीति आड़े आती है। लेकिन वही पंजाब जाकर के जो लोग के साथ वो बंगाल में लड़ाई लड़ते हैं, यहां आकर के उनसे गुपचुप करते हैं। क्या देश की जनता इस खेल को नहीं जानती है?
pm modi ने कृषि सुधार कानूनों पर आज विपक्ष को आईना दिखाया। पीएम के साथ बातचीत में खुद किसानों ने ही कृषि सुधार कानूनों के फायदे गिनवाए तो बौखलाए विपक्ष ने केंद्र सरकार पर झूठा प्रचार करने का आरोप लगा दिया।
चौदह पॉइंट चौसठ करोड़ किसान हैं आप कहते हैं, 6,000 रुपया सब किसानों को देने तो अठासी हजार करोड़ बन गया। पर डाले तो जाने चाहिए अठासी हजार करोड़ सालाना, वो तो डाल ही नहीं रहे। तो आज फिर प्रधानमंत्री 18,000 करोड़ किसान सम्मान निधि का स्वांग कर तीन काले कानूनों का दाग धोने का झूठा और नाकाम कोशिश कर रहे हैं।
और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज किसानों के लिए नए युग के सेंटा क्लॉज बन गए। दोपहर 12 बजे उन्होंने करीब 9 करोड़ किसानों के खाते में pm kisan samman nidhi yojana की सातवीं किस्त भेजी। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के मौके पर pm modi ने जैसे ही एक बटन दबाया, 9 करोड़ किसानों के खाते में अठारह हजार अट्ठानवे करोड़ रुपए चले गए। इस मौके पर किसान आंदोलन को ध्यान में रखते हुए pm modi ने देश के छह राज्यों के लाखों किसानों के साथ चर्चा भी की और इनके अलावा दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन के भ्रमजाल को तोड़ने की भी कोशिश हुई। पीएम के निशाने पर कृषि सुधार कानूनों पर भ्रम फैलाने वाले विरोधी दल थे।
इसे कहते हैं किसान के द्वार मोदी सरकार। पहले केंद्र सरकार के तमाम मंत्री देश के अलग अलग हिस्सों में किसानों के बीच पहुँचे। उन्हें कृषि सुधार कानूनों से लेकर मोदी सरकार के किसान हित में उठाए गए कदमों की जानकारी दी और फिर दोपहर होते ही खुद प्रधानमंत्री मोदी किसानों से बातचीत के लिए सामने आ गए। प्रधानमंत्री की जुबान पर किसानों के हित में उठाए गए कदमों का ब्यौरा था तो विपक्ष के दोगलेपन पर वार भी।
कुछ राजनीतिक दल जिन्हें देश की जनता ने लोकतांत्रिक तरीके से नकार दिया है, वो आज कुछ किसानों को गुमराह करके जो कुछ भी कर रहे हैं, उन सबको बार बार नम्रतापूर्वक सरकार की तरफ से अनेक प्रयासों के बावजूद भी किसी न किसी राजनीतिक कारण से, किसी ने बंधी बंधी राजनीतिक विचारधारा के कारण से ये चर्चा नहीं होने दे रहे हैं। कृषि कानूनों के संदर्भ में ये जो पॉलिटिकल पार्टी की विचारधारा वाले जो कुछ लोग हैं, जो किसानों के कंधे पर बंदूकें फोड़ रहे हैं, कृषि कानूनों के संदर्भ में उनके पास ठोस तर्क न होने के कारण वो भांति भांति के मुद्दों को किसानों के नाम पर उछाल रहे हैं। ये लोग हिंसा के आरोपी ऐसे लोगों को जेल से छुड़ाने की मांगे कर रहे हैं। देश में आधुनिक हाईवेज बने, निर्माण हो, जो पिछली सब सरकारों ने किया था। ये लोग ये लोग भी उस सरकारों में समर्थन करते थे, भागीदार थे। अब कहते हैं टोल टैक्स नहीं होगा, टोल खाली कर देंगे।
किसान आंदोलन की आड़ में घटिया राजनीति करने वालों की पोल खुली तो फिर भ्रमजाल को तोड़ने का सिलसिला चल पड़ा। लेकिन इससे पहले प्रधानमंत्री ने अटल जयंती पर सबसे अहम काम किया। प्रधानमंत्री ने इस कार्यक्रम की शुरुआत एक बटन दबाकर की। जैसे ही उन्होंने बटन दबाया, पल भर में अठारह हजार अंठानवे करोड़ रुपए करीब नौ करोड़ किसानों के खाते में पहुँच गए। न किसी को कमीशन, न भ्रष्टाचार, न लंबा इंतजार, झट से पहुँच गई किसानों के खाते में किसान सम्मान निधि की सातवीं किश्त।
आज देश के नौ करोड़ से ज्यादा किसान परिवारों के बैंक खाते में सीधे एक कंप्यूटर की क्लिक से 18,000 करोड़ रुपए से भी ज्यादा रकम उनके किसानों के बैंक के खाते में जमा हो गए हैं। कोई कमीशन नहीं, कोई कट नहीं, कोई हेरा फेरी नहीं। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए pm kisan सम्मान योजना में ये सुनिश्चित किया गया है कि लीकेज न हो। राज्य सरकारों के माध्यम से किसानों का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होने के बाद, उनके आधार नंबर और बैंक खातों का वेरिफिकेशन होने के बाद इस व्यवस्था का निर्माण हुआ है।
लेकिन इस व्यवस्था में बंगाल के किसान कहीं नहीं। बंगाल के 70 लाख किसान इसकी पहुँच से अब भी दूर हैं। इसकी वजह है ममता का केंद्र की इस योजना को लागू न करना। बंगाल चुनाव से पहले प्रधानमंत्री को ममता सरकार के इस रवैये पर सवाल उठाने का मौका मिल गया।
पूरे हिंदुस्तान के किसानों को इस योजना का लाभ मिल रहा है। सभी विचारधारा की सरकारें इससे जुड़ी हैं, लेकिन एकमात्र एकमात्र पश्चिम बंगाल सरकार, वहाँ के 70 लाख से अधिक किसान, मेरे किसान भाई बहन बंगाल के, इस योजना के वो लाभ नहीं ले पा रहे हैं, उनको ये पैसे नहीं मिल पा रहे हैं, क्योंकि बंगाल की सरकार अपने राजनीतिक कारणों से उनके राज्य के किसानों को भारत सरकार से पैसा जाने वाला है, राज्य सरकार को एक कौड़ी का खर्चा नहीं है, फिर भी वो पैसे उनको नहीं मिल रहे हैं।
बंगाल में केंद्र की योजना लागू नहीं होने और केरल में मंडियों को बंद किए जाने के मुद्दे पर विरोधी दलों के रवैये से पीएम नाराज नजर आए। प्रधानमंत्री ने दिल्ली की सीमाओं पर चल रहे किसान आंदोलन को बेवजह शह देने वाले दलों के बंगाल के मुद्दे पर चुप्पी साधने पर भी तंज किया।
जो दल पश्चिम बंगाल में किसानों के हित पर कुछ नहीं बोलते, वो यहाँ दिल्ली के नागरिकों को परेशान करने पर लगे हुए हैं, देश की अर्थनीति को बर्बाद करने पर लगे हुए हैं, और वो भी किसान के नाम पर। इन दलों को आपने सुना होगा, मंडिया मंडिया बोल रहे हैं, एपीएमसी की बात कर रहे हैं और बड़े बड़े हेडलाइन लेने के लिए भाषण कर रहे हैं। लेकिन ये दल, वही दल, वही झंडे वाले, वही विचारधारा वाले जिन्होंने बंगाल को बर्बाद किया, केरल के अंदर उनकी सरकार है। इसके पहले जो 50 साल 60 साल तक देश पर राज करते थे उनकी सरकार थी। केरल में एपीएमसी नहीं है, मंडियाँ नहीं है। मैं जरा इनको पूछता हूँ, यहाँ फोटो निकालने के कार्यक्रम करते हैं, अरे केरल में आंदोलन करके वहाँ तो एपीएमसी चालू करवाओ। पंजाब के किसानों को गुमराह करने के लिए आपके पास समय है। केरल के अंदर यह व्यवस्था नहीं है। अगर ये व्यवस्था अच्छी है तो केरल में क्यों नहीं है? क्यों आप दोगली नीति लेकर के चल रहे हो? ये किस तरह की राजनीति कर रहे हैं?
हालाँकि pm modi का ज्यादा जोर अपनी सरकार की उपलब्धियों पर रहा और उन्होंने बताया कि देश के किसानों की दशा सुधारने के लिए उन्होंने दुनिया के कृषि सुधारों से सबक लेकर नए लक्ष्य तय किए और योजनाएँ बनाई।
अगर काम किया कि देश के किसानों का खेती पर होने वाला खर्च, इनपुट कॉस्ट, ये कम हो, उसका खर्चा कम हो। सॉइल हेल्थ कार्ड, यूरिया की नीम कोटिंग, लाखों की संख्या में सोलर पंप, ये सारी योजनाएँ उनका इनपुट कॉस्ट कम करने के लिए एक के बाद एक उठाई। हमारी सरकार ने प्रयास किया कि किसान के पास एक बेहतर फसल बीमा कवच हो। आज देश के करोड़ों किसानों को पीएम फसल बीमा योजना का लाभ हो रहा है।
जिस स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू करने का ख्वाब दिखाकर कई दल किसानों की राजनीति कर रहे थे, पीएम के मुताबिक उनकी सरकार ने उसे लागू कर दिखाया।
हमारी सरकार ने प्रयास किया कि देश के किसानों को फसल की उचित कीमत मिले। हमने लंबे समय से लटकी स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार लागत का डेढ़ गुना एमएसपी किसानों को दिया। पहले कुछ ही फसलों पर एमएसपी मिलती थी, हमने उनकी भी संख्या बढ़ाई।
प्रधानमंत्री ने कृषि सुधार कानूनों को लेकर विपक्ष के फैलाए भ्रमजाल को दूर करने की कोशिश की और हर शंका का समाधान देने की भी कोशिश की।
आप न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पर अपनी उपज बेचना चाहते हैं, आप उसे बेच सकते हैं। आप मंडी में अपनी उपज बेचना चाहते हैं, आप बेच सकते हैं। आप अपनी उपज का निर्यात करना चाहते हैं, आप निर्यात कर सकते हैं। आप उसे व्यापारी को बेचना चाहते हैं, आप बेच सकते हैं। आप अपनी उपज दूसरे राज्य में बेचना चाहते हैं, आप बेच सकते हैं। आप पूरे गाँव के किसानों को एफपीओ के माध्यम से इकट्ठा कर अपनी पूरी उपज को एक साथ बेचना चाहते हैं, आप बेच सकते हैं।
आप बिस्किट, चिप्स, जैम, दूसरे कंज्यूमर उत्पादों की वैल्यू चेन का हिस्सा बनना चाहते हो, आप ये भी कर सकते हैं।
कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को लेकर फैलाए गए झूठ पर भी प्रधानमंत्री ने कृषि सुधार कानून की खूबियाँ गिनवाई।
अगर किसी वजह से, किसी परेशानी की वजह से किसान की उपज अच्छी नहीं होती या फिर बर्बाद हो जाती है, तो भी ये याद रखिए, तो भी जिसने एग्रीमेंट किया है उसको, किसान को उपज का जो दाम निर्धारित हुआ था वो उसको देना ही पड़ेगा। एग्रीमेंट करने वाला अपने एग्रीमेंट को अपनी मर्जी से खत्म नहीं कर सकता है। लेकिन दूसरी तरफ अगर किसान एग्रीमेंट को किसी भी वजह से खत्म करना चाहता है तो किसान कर सकता है, सामने वाला नहीं कर सकता है। क्या ये स्थिति किसानों के लिए फायदेमंद है कि नहीं?
करीब एक महीने से आंदोलन पर अड़े किसानों की हर शंकाओं को दूर करने के बाद प्रधानमंत्री ने यह भी साफ किया कि अभी भी उनकी सरकार बातचीत के लिए तैयार है, लेकिन बातचीत ना तो हिंसा फैलाने वालों को जेल से छोड़ने पर होगी और ना ही टोल टैक्स जैसे मुद्दों पर। बात होगी तो केवल और केवल किसानों के मुद्दे पर। लेकिन आंदोलनकारियों तक इस संदेश को भेजने से पहले प्रधानमंत्री छह राज्यों के किसानों से बात कर चुके थे। ये देश के किसानों से प्रधानमंत्री का सीधा संवाद था। पहली ही बात अरुणाचल प्रदेश के किसान से हुई, जिसने कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग पर कई संदेहों को दूर किया। खासकर इस बात पर कि कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग से किसानों की जमीन कोई हड़प नहीं सकता, छीन नहीं सकता।
और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने नए कृषि सुधार कानूनों से भ्रष्टाचार खत्म होने और किसानों को फायदा होने का दावा किया।
किसान खुद अपने मोबाइल से जानकारी देगा कि मैंने अपनी खेत में कौन सी फसल बोई है, और पटवारी चाहे तो वेरीफाई कर ले। बताओ अच्छी बात है कि नहीं है? अरे बोलो रे भैया, अच्छी है कि नहीं? ये घपले फपले सब खत्म करना है तो ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। काली मुंडी वाला इंसान बड़ा खतरनाक होता है भैया, कितनी कोशिश करो मौका मिले तो गड़बड़ कर ही देता है।
प्रधानमंत्री के संबोधन से पहले बीजेपी के कई नेता और कैबिनेट मंत्री किसानों के बीच पहुँचे और उनसे कृषि सुधारों के बारे में बात की।
बहनों भाइयों, ये कल्पना कभी की जा सकती है कि हमारा प्रधानमंत्री कोई भी ऐसा कदम उठाएगा?
जो कि किसानों के हितों के विरोध विरुद्ध होगा? उन्होंने जो जो कदम उठाए हैं हिंदुस्तान के गरीबों के लिए, किसानों के लिए, बहनों भाइयों, मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आजाद भारत में किसी ने किसानों के और गरीबों के कल्याण के लिए इतने प्रभावी कदम नहीं उठाए।
और वो योजना आज की नहीं है। वो योजना हम जानते हैं कि 2019 के अंदर लागू हो गई थी। उस योजना के बाद तो उसमें कितने प्रकार के विस्तार हुए हैं। मैं अपने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी को हृदय की गहराइयों से नतमस्तक होकर नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ।
किसान को कोई दरकार है तो कम से कम दीदी एक खाद का रैक उतार दो। यह असाधारण बात इसलिए थी क्योंकि साल 2014 का लोकसभा का चुनाव मैंने नहीं जीता था, लेकिन जनता ये जानती थी कि अगर काम करवाना है तो भाजपा ही विकास का काम करा सकती है। किसान का उत्थान भाजपा के कार्यकर्ताओं के माध्यम से ही संभव है।
पश्चिम बंगाल में किसानों को केंद्र की योजनाओं का लाभ नहीं मिलने के पीएम के दावे के बाद बैरकपुर में एकजुट हुए किसानों ने राज्य सरकार के फैसले पर चिंता जताई और राज्य सरकार से केंद्र की योजनाओं को लागू करने की अपील की।
खासतौर से जो कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने जो आ, कहा है कि पश्चिम बंगाल के जो किसान हैं वो पीएम सम्मान निधि योजना से वंचित हैं और सालाना जो है चार हज़ार से भी चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का अमाउंट है वो नहीं मिल पा रहा है पश्चिम बंगाल के किसानों को। सीधे बात कर लेते हैं, यहाँ पर मेरे साथ किसान है, ये बताइए, आपने सुना नरेंद्र सिंह तोमर कृषि मंत्री ने क्या कहा?
पहले तो पश्चिम बंगला का जो चाषी लोग है उसमें तो छः हजार रुपया जो साल में मिलता था वो मिलता नहीं है। और जो चार हजार करोड़ जो रुपया दे रहा है उसमें तो वंचित है पश्चिम बंगला के कृषक में। पहले सत्तर हजार कृषक वंचित है।
चार हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा है प्रति साल।
हाँ, किसान पर ये है तो मिलता नहीं है। यहाँ सरकार लागू नहीं करता है। यहाँ जो ममता सरकार है वो केंद्रों का जो ई किसान जो बिल है वो लागू नहीं करता है।
लागू नहीं करता। आप क्या, आपका क्या कहना पीएम को आपने सुना, कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को आपने सुना, अमित शाह को सुना, पीएम को संबोधन को सुन रहे थे आपसे थोड़ी देर पहले, क्या कहना है आपको?
देखिए, कृषि मंत्री जी ने बिल्कुल सही बोला है कि पूरे देश में सत्तर लाख किसान जो है इसका लुत्फ उठा रहे हैं, फायदा मिल रहा है उनको। लेकिन पश्चिम बंगाल के जो किसान हैं वो चार हज़ार करोड़ रुपया से भी ज़्यादा का नुकसान हो रहा है, जिन्हें किसान निधि के तहत पैसा नहीं मिल रहा है।
आप
और मेरे ख्याल से पश्चिम बंगाल सरकार को और केंद्र सरकार को एक कड़ा इस पर स्टेप लेना चाहिए ताकि किसानों को इसका फ़ायदा सीधे तरीके से मिले।
सीधे तरीके से मिले आप लोगों को। आप, आपको क्या क्या कहना है?
पहले प्रधानमंत्री को मैं नमन करना चाहता हूँ, इसलिए जो किसान बिल जो पास कर रही है वो मैं समर्थन कर रहा हूँ। और हमारा पश्चिम बंगाल का जो मुख्यमंत्री है वो कुछ भी कुछ भी नहीं किया। पश्चिम बंगाल सरकार जो है वो किसान के लिए कुछ नहीं कर रहे।
और pm modi ने एक बार फिर विपक्ष पर खुला आरोप लगाया कि विपक्ष के नेता किसानों को गुमराह कर उनकी आड़ में आंदोलन को हवा दे रहे हैं। पीएम ने किसान आंदोलन के बहाने विपक्ष पर राजनीतिक हित साधने का भी आरोप लगाया। हालाँकि pm modi ने दो कदम आगे बढ़ते हुए पेशकश की कि अगर आंदोलन को हवा देने वाले विपक्ष के पास वाजिब तर्क और तथ्य हैं तो सरकार उन पर भी चर्चा के लिए तैयार है।
जो भी उन्होंने कहा है पिछले दिनों, जिस प्रकार के अनर्गल आरोप लगाए हैं, जिस भाषा का प्रयोग किया है, पता नहीं कैसी कैसी इच्छाएँ व्यक्त की है, मैं बोल भी नहीं सकता हूँ। ये सब करने के बावजूद भी, उन सब चीजों को सहन करने के बाद भी, उसको पेट में उतार करके, मन ठंडा रख करके, उन सबको सहन करते हुए मैं आज फिर एक बार नम्रता के साथ उन लोगों को भी जो हमारे घोर विरोध करने पर तुले हुए उनको भी कहता हूँ, मैं नम्रता के साथ कहता हूँ, हमारी सरकार किसान हित में उनसे भी बात करने के लिए तैयार है, लेकिन बात मुद्दों पर होगी, तर्क और तथ्यों पर होगी।
किसानों से पीएम के संवाद के बाद जयपुर के किसान काफी खुश नजर आए और उन्होंने कृषि सुधारों की तारीफ करते हुए देश भर के किसानों से किसी के बहकावे में नहीं आने की अपील की।
प्रधानमंत्री ने आज कृषि सुधार बिल को लेकर लोगों से सीधा संवाद किया। कई जगह पर किसान इकट्ठे हुए सुने। इस वक्त जयपुर के महसवास गांव के अंदर है, जहां पर किसानों की चौपाल है, जिन्होंने यहां पर बड़ी एलईडी स्क्रीन पर प्रधानमंत्री का भाषण सुना, एक एक बात को गौर से सुना और जो अब तरह के अभी तक सवाल उठाए जा रहे हैं उसके बारे में आप बताएं कि जो प्रधानमंत्री ने जो अभी बताया, किसी तरीके की अब शंका है तीनों कानून को लेकर?
बिल्कुल नहीं है सर। किसान जो प्रधानमंत्री ने बताया वो बिल्कुल सही बताया है और किसान के हित में बताया।
कि आप बताएं, क्या आपको लगता है कि तीनों कानून किसानों के हित में है?
बहुत बढ़िया थे साहब, अच्छे थे कानून, ऐसा ही होना चाहिए।
प्रधानमंत्री ने कहा कि किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर कुछ लोग चला रहे हैं,
हाँ, जिनका पैसा मंडी में लगा हुआ है ना, वो लोग किसानों के ऊपर खर्चा कर रहे हैं, वो इसको बंदूक रख के चला रहे हैं आगे।
या आंदोलन कर रहे हैं, उसमें से कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं,
हाँ, काफ़ी लोग हैं।
काफ़ी लोग ऐसे हो सकते हैं। कुछ महिला किसान भी हैं, देखिए कि वो भी आई हैं यहाँ पर। आप बताएं कि क्या अभी प्रधानमंत्री को आपने सुना, तीनों कानून को लेकर कोई कंफ्यूजन है अब?
नहीं, कोई कंफ्यूजन नहीं है।
अच्छा, किस तरीके से ये किसानों के हित में है,
ये पूर्ण पूर्ण रूप से किसानों के हित में। माननीय प्रधानमंत्री जी को अभी सुना, माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा कि जो नया कृषि कानून बना है उसमें किसान अपनी फसल को जहां अधिक मूल्य मिलेगा कहीं भी बाजार में, कहीं कृषि मंडी में कहीं भी बेच सकता है।
उसको विकल्प मिले ज़्यादा बेच सकते हैं, कहीं पर भी फसल बेच सकते हैं। लेकिन जो मंडियां खत्म होने की बात बार बार की जा रही थी, क्या आप अभी भी आपको लगता है कि क्या मंडियां खत्म हो सकती है?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। अभी प्रधानमंत्री जी ने ये स्पष्ट किया है कि जो स्थानीय जो मंडी है वो बिल्कुल ख़त्म नहीं होगी।
बल्कि किसान स्वतंत्र होकर के अपनी फसल के उपज कहीं भी बेच सकता है और कहीं भी जाकर के वो अपना उचित दाम पर अपनी फसल को बेच।
कहीं पर भी बेच सकता है। आप बताएं, क्या अब आपको ज़्यादा मौके मिलेंगे पहले से कि कहीं पर भी आप फसल बेच सकते हैं?
जी।
और कृषि सुधारों के नाम पर आज देश में किसानों का एक तबका प्रदर्शन भी कर रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने किसी किसान संगठन की जगह सीधे दिल्ली से कई सौ किलोमीटर दूर मध्य प्रदेश के धार में एक किसान से ही कृषि सुधार पर राय पूछ ली, जिसके बाद ये साफ हो गया कि कृषि सुधारों का विरोध करने के नाम पर कुछ लोग जानबूझकर विरोध कर रहे हैं।
क्या लाभ हो रहा है? सरकार की किस योजना का लाभ रहे हैं आप?
सर मुझे kisan samman nidhi पाँच बार की मिली है और पाँच बार मिली और दस हज़ार टोटल रुपए मुझे प्राप्त हुए, जिसका मैंने अपनी दवाई, खाद, बीज जहाँ जैसी ज़रूरत लगी वहाँ वैसा वैसा मैंने उसका उपयोग कर लिया।
हम्म।
ट्रैक्टर भाड़ा ज़रूरत पड़ी तो वहाँ भी दे दिया। मतलब मुझे उसका सही टाइम टू टाइम उसका पेमेंट आया और उसको मैंने उपयोग कर लिया।
अच्छा, आ, इस साल जब से ये नए कृषि सुधार कानून आए हैं, उसके पहले जो फसल आपने बेची है, तो इससे आपके जीवन में पहले और आज की तुलना में क्या फर्क आया?
जी।
कोई अंतर समझा सकते हैं आप?
बिल्कुल बिल्कुल सर। पहले ये जो नया कृषि कानून जो आया है, इसकी वजह से आज एक हमें नया विकल्प मिल गया है। पहले एक ही हमारे पास एक ही द्वार था, वो था मंडी का। लेकिन अभी हम किसी निजी व्यापारी या, या किसी अन्य संस्थान को हमारा माल हम बेच सकते हैं। इस साल मैंने खरीफ की जो फसल है सोयाबीन, मैंने सोया चौपाल आईटीसी कंपनी को इकतालीस रुपये क्विंटल से टोटल एटी फाइव क्विंटल सोयाबीन मैंने बेचा। वहाँ मुझे उसकी खासियत ये लगी चौपाल की कि वहाँ पे एक दिन पहले ही हमें दर प्राप्त हो जाती है और हमारे सामने बड़ा कांटा होता है, उसे हमारे सामने चेक भी करवाया करवाया जाता है और सेम डे हमें पेमेंट मिल जाता है। और वहाँ की दूसरी भी अच्छी खासियत है कि हमारा जो माल है हमारे सामने उसका परीक्षण किया जाता है कि भाई इसमें इतनी दागी है, इतनी मिट्टी है, इतना मॉइस्चर है, और वो हमें डिटेल में सब बता देते हैं कि भाई इतना इतना है, आपको चाहे तो ये रेट है आपका, आप चाहो तो बेचो या आपकी इच्छा। तो नए कृषि कानून से मुझे ये जो एक और द्वार मिला है हमारा माल बेचने का, ये बहुत अच्छा लगा।
आपको संतोष है?
जी सर।
आपके इलाके के और भी किसान फायदा उठाते हैं?
बहुत किसान उठाते हैं सर।
अच्छा, फिर कुछ नेता जो अपना राजनीतिक एजेंडा चलाने के लिए अपनी राजनीतिक विचारधारा किसानों के नाम पर थोपने में लगे हुए हैं और वो कह रहे हैं कि इससे तो किसानों को बड़ा नुकसान होगा, आप तो खुद किसान हैं और आप कह रहे हैं फायदा होगा, तो कहीं ऐसा तो नहीं है प्राइवेट वाले दाम इधर उधर करके मिट्टी है, टिकना है, फलाना है और आपके पैसे काट लेते हैं, ऐसा तो नहीं होता है ना?
सर अगर ऐसा वो बता देंगे तो हम हमारा माल देंगे ही नहीं। और दूसरी बात, वो हमें हमारा पूरा परीक्षण हमारे सामने करके देते हैं, मतलब अलग से किधर लेके नहीं जाते हैं, हमारे सामने हमको बताते हैं कि ये इसमें इतना मिट्टी है तो इतना पेमेंट इसका कटेगा या नहीं कटेगा, या तो वो हमें सलाह दे देते हैं कि आप भाई इसको ग्रेडिंग करके ले आओ, मॉइस्चर हो तो सूखा कर ले आओ।
हम्म। यानी आपको पूरी तरह विश्वास है कि इस नई व्यवस्था से किसान को सचमुच में लाभ होगा?
हाँ हाँ, हमें बिल्कुल विश्वास।
जिन किसानों को विपक्ष बरगलाने की साजिश रच रहा है, उन्हीं किसानों ने आज झूठ के मायाजाल की पोल खोलकर रख दी। पीएम से बातचीत में कई राज्यों के किसानों ने प्रधानमंत्री की योजनाओं की तारीफों के पुल बाँध दिए और फसल बीमा योजना से लेकर मृदा स्वास्थ्य योजना तक आधा दर्जन से ज्यादा योजनाओं के फायदे गिनाकर रख दिए।
झूठ का टूट गया माया जाल, सरकारी योजनाओं से किसान खुशहाल, किसानों की जुबानी सच्ची कहानी, पीएम के प्रहार से विपक्ष बेहाल। आज जो हुआ पूरे देश ने देखा, करोड़ों लोगों ने सुना। प्रधानमंत्री से बातचीत में किसानों ने अपनी तरक्की की ऐसी कहानियाँ सुनाई जिनके बारे में छह साल पहले सपने में भी नहीं सोचा जा सकता था। मौका था पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर पीएम के किसानों से संवाद के कार्यक्रम का, जहाँ विकास और आत्मनिर्भरता के रास्ते पर तेजी से बढ़ रहे भारत के मजबूत होते किसानों ने अपनी आप बीती सुनाई।
मुझे kisan samman nidhi पांच बार की मिली है और पांच बार मिली और दस हजार टोटल रुपए मुझे प्राप्त हुए।
हम्म।
लोकल मंडियों में बेच देते हैं, यहाँ नज़दीक छोटी छोटी मंडियों में बिक्री हो जाता है।
प्रोडक्ट है उसका प्रोसेसिंग फिनिशिंग प्रोडक्ट को ले जाने का एग्रीमेंट किया है, जमीन को नहीं। जमीन अपना है, अपना ही रहेगा।
देखिए,
हम पहले 10 से 15 रुपए किलो हम उसको बेच देते थे लोकल मार्केट में, और उनसे हमसे 25 रुपया का एग्रीमेंट हुआ है और वो हमारे घर से लेके जाएँगे।
किसानों की बेहतरी की ये नींव छह साल पहले पड़नी शुरू हो गई थी, जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खेती की जमीन का हाल जानने के लिए मृदा स्वास्थ्य कार्ड जारी करने का ऐलान किया था। इससे देश भर के किसानों को अपनी खेती की जमीन को और अच्छा करने में मदद मिल रही है।
जिसे हम भारत मां कह रहे हैं, उस भारत मां का हाल क्या है, उस धरा का हाल क्या है, उस पृथ्वी माता का हाल क्या है, वो तो पहले जानो। कहीं हमारे पापों के कारण हमारी धरा बीमार तो नहीं हो गई है। हमने इतना यूरिया डाला, इतना यूरिया डाला, यूरिया डाला, यूरिया का झगड़ा करते रहे, लेकिन यूरिया डाल करके हमने हमारी इस धरा को तबाह तो नहीं कर दिया है। ये उसको कब समझ में आएगा? जब हम सॉइल टेस्टिंग करेंगे तब।
सत्तर साल से जो किसान दिन रात पसीना बहाकर भी बेहाल थे, उन किसानों को आर्थिक रूप से मजबूत करने के लिए pm modi ने ताबड़तोड़ एक के बाद एक कई योजनाएँ शुरू की। मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना से किसानों को अपनी जमीन के मुताबिक फसल उगाने में मदद मिली। कृषि सिंचाई योजना से खेतों तक पानी की सप्लाई की गारंटी दी गई। 2016 में आई फसल बीमा योजना से किसानों को कम प्रीमियम पर ही बड़ी सुरक्षा दी जा रही है। नीम कोटेड यूरिया की योजना से उर्वरक की कालाबाजारी बंद की गई। किसान सम्मान निधि योजना में हर साल हर किसान के खाते में सीधे 6,000 रुपए दिए जा रहे हैं। किसान मानधन योजना से 60 साल के ऊपर के किसानों को तीन हजार रुपए मासिक पेंशन का इंतजाम किया गया। इतना ही नहीं, किसानों के लिए देश भर की खुली बाजार मुहैया कराने के लिए ई नाम के राष्ट्रीय कृषि बाजार योजना शुरू की गई। पिछले तीन साल में जिस तरह की योजनाएँ लागू की गई हैं, उनमें मृदा स्वास्थ्य परीक्षण और कृषि सिंचाई योजना के साथ नीम कोटेड यूरिया से सीधे किसानों को फायदा हो रहा है, जो पहले किसानों को नहीं होता था।
कम यूरिया डालने की वजह से पैसे की बचत और ज्यादा पैदावार की वजह से अधिक कमाई, ये बदलाव यूरिया की नीम कोटिंग से आ रहा है।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जब सूखे या बाढ़ की वजह से किसानों की फसल का नुकसान हो जाता था तो वो लोगों से पैसे मांगने पर मजबूर हो जाता था। लेकिन फसल बीमा योजना से किसानों को ऐसा फायदा होना शुरू हुआ जिसका एक उदाहरण महाराष्ट्र के एक किसान ने सबको सुनाया।
मैंने 2019 को प्रधानमंत्री फसल योजना में पच्चीस सौ अस्सी रुपये का प्रीमियम किया था, लेकिन पिछले साल बहुत बड़ी बड़ी बारिश की वजह से सोयाबीन फसल का बहुत नुकसान हो गया और उसके कारण मुझे चौपन हजार रुपये का राशि मिला है।
साफ है, किसानों को मजबूत करने के लिए जो काम अब तक कभी नहीं किए गए थे, अब उनका फायदा सीधे किसानों को मिलना शुरू हो गया है और इससे किसानों को बरगलाने वाले परेशान हैं, क्योंकि किसान अब झूठ के जाल में फंसने को तैयार नहीं।
दिल्ली में भी गृह मंत्री अमित शाह किसानों के बीच पहुंचे, जबकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और कृषि मंत्री नरेंद्र तोमर ने भी इस कानून से किसानों को फायदा होने का दावा किया और आंदोलन।